स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज हमारे पास है मारुति सुजुकी XL6। ये हमारे पास जो है इसका CNG का सबसे टॉप एंड वेरिएंट है। अगर आप XL6 को CNG के अंदर लेना चाहते हो तो सिर्फ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, Zeta CNG के अंदर। क्या कुछ ये वाला वेरिएंट ऑफर करता है, सारी चीज़ों के बारे में जो है वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को जो है एंड तक जरूर से देखना, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी अपने Zeta वेरिएंट के बारे में कि ये CNG के अंदर आपको क्या कुछ ऑफर करता है, क्या कुछ आपको प्राइसिंग देखने को मिलेगी। साथ में रिसेंट में जो ऑफर चल रहा है मारुति की कार्स पे, उसमें से XL6 पे आपको क्या ऑफर मिलता है, उन सारी चीज़ों के बारे में जो है वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को जरूर से एंड तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करें वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो दो मिनट लगा के चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी नई वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन जो है ईजिली देखने को मिल जाए। सबसे पहले मैं आपको CNG के टॉप एंड वेरिएंट की चाबी दिखाता हूं, फिर बात करते हैं इसके ex-showroom प्राइस के बारे में। एक्सटीरियर में आपको क्या कुछ मिलेगा और उसके बाद चलेंगे इंटीरियर की तरफ। तो आइए मैं आपको जल्दी से जो है इसकी चाबी ही दिखा देता हूँ। चाबी आप देख लो, टिपिकल मारुति स्टाइल वाली यहाँ पे आपको जो है चाबी मिलने वाली है। पीछे देखोगे सुजुकी का आपको लोगो मिल जाता है और अपनी फिजिकल की निकालना चाहते हो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है। और सामने की तरफ अगर आप बात करोगे तो दो बटन्स हैं लॉक अनलॉक करने के लिए। और जो अपनी दूसरी चाबी है वो भी बिल्कुल डिट्टो सेम देखने को मिलती है। 95% कार्स जितनी भी मारुति के अंदर आती हैं उनके अंदर आपको सिमिलर सी ही चाबी देखने को मिलती है। तो चाबी में तो आपको देखो ये सारी चीज़ें मिलेंगी अगर आप CNG का टॉप एंड वेरिएंट लेने जाओगे XL6 के अंदर। उसके अलावा बात करोगे इसके ex-showroom प्राइस के बारे में, तो जैसे इस वीडियो में स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि ये हमारे पास जो है Zeta CNG manual transmission वाला वेरिएंट है। ये कॉस्ट करेगा twelve lakh fifty six thousand ex showroom on road के लिए। आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और जो अपना ऑफर है वो वीडियो में आगे आपको देखने को मिलेगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। आप देखो बात करते हैं अपने Zeta वेरिएंट के बारे में कि ये CNG के अंदर आपको क्या कुछ ऑफर करता है। मैंने आपको प्राइस बता दी, चाबी दिखा दी और ये जो कलर आप देख रहे हो ये इसका Nexa ब्लू कलर है। इसके अंदर मल्टीपल कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे ये आप व्हाइट देख पा रहे होगे, फिर Nexa ब्लू है, उसके अलावा सिल्वर कलर भी इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो उस चीज़ के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन और चेक कर लेना कि कितने कलर जो है इसके अंदर एग्जैक्ट आते हैं। बाकी अगर आप सामने की तरफ बात करोगे तो यहाँ पे आप देख लो सुजुकी का आपको यहाँ पे जो है लोगो देखने को मिल जाएगा। अच्छे खासे क्रोम का जो है यूज़ दे रखा है ग्रिल के अंदर। बाकी नीचे बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस मिल जाएगी। और जो अपनी रेडिएटर वाली ग्रिल है वो आपको सेम मैट फिनिश के अंदर मिलती है। साथ में आगे जो है फ्रंट पे आपको स्किड प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है। ये थोड़ा सा रफ मटेरियल है तो स्क्रैचेस वगैरह मुझे नहीं लगता इस पर इतने ज़्यादा आएंगे। बाकी कभी आपकी कार ख़राब हो जाती है, टो करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। तो देखो फ्रंट में अगर आप बात करोगे CNG के टॉप एंड वेरिएंट की तो आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अगर आपने पेट्रोल का टॉप एंड वेरिएंट देखा होगा मेरे चैनल पे तो मैंने वहाँ पे बताया था कि वहाँ पे आपको 360 कैमरा वगैरह भी मिल जाता है। बट सेम टाइम पे CNG की बात करोगे तो यहाँ पे ये चीज़ आपको नहीं मिलती है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखो इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको एलईडी बेस्ड वाली जो है फॉग लैंप मिल जाती है। बाकी जलने के बाद कैसे लगते हैं एक बार आप रनिंग शॉट देख लेना। बाकी आप बताओ इसके बारे में आप क्या सोचते हो। और ऊपर आ जाओगे तो यहाँ पे आपको जो है इसके डी देखने को मिल जाएंगे जो कि एलईडी बेस्ड आपको दिए गए हैं। बाकी एक बार आप जब रनिंग शॉट देखोगे तब आपको कंप्लीट यूनिट जो है दिखाई देगी। बाकी इंडिकेटर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं हेलोजन बल्ब के साथ साथ में अपनी जो हेडलाइट है उसमें देखो आपको चार जो है एलईडी रिफ्लेक्टर सेटअप जो है देखने को मिलता है। दो हाई बीम है, दो आपको लो बीम देखने को मिलते हैं। बाकी एक बार आप क्लोजअप में थोड़ा सा देख ही सकते हो। तो बाकी तो फ्रंट में देखो ये सारी चीज़ें मिलेंगी अगर आप अपने CNG के टॉप एंड वेरिएंट के ऊपर जा रहे हो। बोनट पे डिजाइन आपको ज़रूर से देखने को मिल जाते हैं। सामने की तरफ अगर आप बात करोगे तो दो आपको वाइपर दे रखे हैं, दो वॉशर आपको देखने को मिल जाते हैं। और जो बोनट है वो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो आप इजीली जो है आराम से यहाँ तक रीच जो है कर सकते हो, कभी आपको वाइपर वगैरह उठाने पड़े तो। और उसके अलावा अगर आप इस साइड आ जाओगे तो एक बार आप कंप्लीट कार देखो, ऐसी कुछ आपको देखने को मिलेगी। एक चीज़ नोटिस कराता हूँ, ये चीज़ आप देखो फेंडर पे, अगर आपने रिसेंट में इग्निस देखी होगी तो मैंने इग्निस के ऊपर भी आपको जो है नोटिस कराया था, ये सेम फिनिशिंग आपको इग्निस के ऊपर भी देखने के लिए मिलती है। तो बाकी आप बताओ, और थिक साइज की क्लैडिंग आपको देखने को मिलेगी व्हील आर्चेज और बॉडी क्लैडिंग के अंदर। और जैसे फ्रंट बम्पर में था अपना जो ये वाला जो मटेरियल था, और थोड़ा सा अलग सा टेक्सचर है, बाकी आप जब टच करोगे तब आपको समझ आएगा, है हार्ड प्लास्टिक के अंदर ही, बट जो ओवरऑल फील है इसकी वो थोड़ी सी आपको यहाँ पे अलग मिलेगी। बाकी तो देखो यहाँ पे ये सारी चीज़ें मिलती हैं, एक बार और फिर से देख लो, ऐसी कुछ आपको कंप्लीट देखने को मिलेगी। उसके अलावा एक चीज़ और, अगर आप अपने CNG वेरिएंट के भी ऊपर जा रहे हो तो यहाँ पे आपको अलॉय व्हील का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आगे डिस्क ब्रेक मिलते हैं, पीछे अगर आप बात करोगे तो पीछे अभी भी जो है ड्रम ब्रेक्स का ऑप्शन ही आता है। और साथ में अभी जो कैप है वो नहीं लग रखा है, बट अगर आप डिलीवरी लोगे तो तब आपको ये चीज़ जो है लग के मिलेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं इस वाले वेरिएंट के अंदर, और जो अपने टायर हैं वो आपको मिलेंगे MRF के वंडर इको ट्रेड। सेक्शन एक बार देख लो, one ninety five sixty R sixteen sixteen inches के रिम का साइज आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत सही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और एक चीज़ जो शायद मैंने स्टार्टिंग में नहीं बताई होगी, अगर आपको XL6 चाहिए CNG के अंदर तो आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप जो है इसको सिक्स सीटर के अंदर ही ले सकते हो। पूरा जो XL6 का लाइनअप है उसके अंदर आपको सिर्फ सिक्स सीटर का ऑप्शन मिलता है, कोई भी सेवन सीटर या फाइव सीटर का ऑप्शन नहीं आता है। ये चीज़ आप माइंड में ज़रूर से रख लेना कि अगर आपको सिक्स सीटर चाहिए तो ही इसके ऊपर जाना, अगर आपको सेवन सीटर चाहिए तो आपके पास एर्टिगा का ऑप्शन है, और फाइव सीटर में चाहिए तो फाइव सीटर में आती ही नहीं है। बाकी इधर बात करोगे तो ये आप देखो इसके बॉडी कलर आपको ओवरव्यूम्स मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट ऑटो फोल्ड दोनों कर सकते हो। CNG का स्टिकर आपको मिल जाता है, साथ में रूफ रेल्स भी आपको यहाँ पे दे रखे हैं। और अपने डोर हैंडल्स की बात करोगे तो ये आपको क्रोम फिनिश के अंदर मिलते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर आप यहाँ पे देख लो। बी पिलर जो है वो आपको मैट फिनिश के अंदर मिलता है। तो ओवरऑल यहाँ पे ये सारी चीज़ें आएंगी अगर आप अपने Zeta वेरिएंट के ऊपर जा रहे हो और साथ में CNG चाहिए और CNG फिल करना चाहते हो, उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखा है। मैं जल्दी से जो है आपको खोल के दिखाता हूँ इसको। सो, ये चीज़ आप देखो, सबसे पहले तो ये E20 को जो है सपोर्ट करती है, BS6 phase two वाली है, इस वजह से CNG इंस्टॉल्ड मेकर ये सब चीज़ें जो है यहाँ पे मेंशन कर रखी हैं। बाकी आपको यहाँ पे जो है हर दो तीन साल में जो है इसका टेस्ट वगैरह भी कराना पड़ता है। CNG की जो भी लोग CNG लेते हैं उनको पता होगा। बाकी यहाँ से फिल करोगे आप इसके अंदर पेट्रोल सेफ्टी स्विच आपको दे रखा है। CNG फिल करना चाहते हो उसका नोजल जो है वो आपको यहाँ पे मिलता है, इस तरीके से आप देख सकते हो। तो इसको तो कर देते हैं बंद, यहाँ पे यही सारी चीज़ आपको मिलेंगी। और आ जाएं थोड़ा सा पीछे, एक बार आप पीछे से कंप्लीट कार और देखो, ऐसी कुछ आपको देखने को मिलेगी CNG की अगर आप बात करोगे।
ऊपर आ जाओगे, यहाँ पे आप देखो शार्क फिन एंटेना आपको देखने को मिल जाता है, LED based high mount stop lamp दे रखी है, वॉशर आपको यहाँ पे मिलता है, डिफॉगर वाइपर दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। और साथ में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो CNG का स्टिकर आपको दे रखा है, क्रोम इंसर्ट्स आप देखो, और जो nexa की ब्रांडिंग है वो आपको यहाँ पे मिलती है। उसके अलावा सेंटर में सुजुकी का लोगो आपको मिल जाएगा, XL6 की बड़ी सी बैजिंग दे रखी है। और बात करोगे कैमरे वगैरह की तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं मिलती अपने CNG वाले वेरिएंट के अंदर। अगर आपको कैमरा वगैरह चाहिए तो वो CNG में आएगा ही नहीं, बट अगर आपको चाहिए तो आप एसेसरीज में इसके अंदर इंस्टॉल्ड ज़रूर से करा सकते हो। सेफ्टी में चार सेंसर मिल जाएंगे, दो रिफ्लेक्टर आपको दे रखे हैं। और लाइट वगैरह की बात करोगे तो एक बार आप कंप्लीट लाइट देखो, जलने के बाद और कैसी लगती है वो और देखना। बाकी LED वाली जो है आपको यहाँ पे लाइट मिलती है, इंडिकेटर्स आप देख सकते हो, रिवर्स लाइट यहाँ पे मिलेगी। तो रियर में ये सारी चीज़ें आएंगी अगर आप CNG वेरिएंट के ऊपर जा रहे हो। बाकी सेम रियर में भी स्किड प्लेट मिल जाती है। टो हुक देखना चाहते हो उसका ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है, एग्जॉस्ट टेल पाइप है। और नीचे से जो है कंप्लीट सारा सेटअप आपको ऐसा मिलता है। और जो इसका स्पेयर व्हील है वो आपको बॉडी के नीचे लगा रखा है। उसके अलावा आप खोलें बूट को तो यहाँ पे मिलेगा आपको इसका बटन, इसको प्रेस करके आप जो है बूट को खोल सकते हो। साथ में रिक्वेस्ट सेंसर भी दे रखा है और बूट अपना कंप्लीटली ऊपर चला जाता है। साथ में ग्रैब हैंडल आपको मिल जाएगा, कोई भी इमरजेंसी एग्जिट का ऑप्शन नहीं मिलता है। और बात करोगे CNG फिट होने के बाद बूट स्पेस की, वो आप देख सकते हो सामने की तरफ। यहाँ पे जो है आपको इसका टैंक मिलेगा, सेम 60 लीटर वाटर कैपेसिटी वाला टैंक है, 8 केजी तक की आप जो है इजीली इसमें गैस फिल करा सकते हो। नॉर्मल है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। मोस्टली सभी कार्स में मारुति की अगर आप बात करोगे तो कॉमन ही आता है। उसके अलावा टूल किट फिट करना चाहते हो उसके लिए ऑप्शन दे रखा है, बट कैसे एक्सेस होगा ये थोड़ा सा समझ से बाहर है। बाकी यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस भी है ताकि अगर आप सीट को इस तरीके से रिक्लाइन भी करो तो यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत ना आए। तो ये चीज़ है। उसके अलावा जो सीट्स हैं वो आपको जो है 50-50 स्प्लिट फंक्शन के साथ मिलती हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आप देख सकते हो। सारे पैसेंजर के लिए आपको 3 पॉइंट सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके अलावा अगर आप बात करोगे लाइट वगैरह की तो देखो पीछे कोई भी लाइट वगैरह का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। किस साइड भी देख लो कोई भी लाइट वगैरह नहीं दे रखी है। और अब मैं आपको जो है इसका एक बार CNG का टैंक दिखाता हूँ। ये आप देखो यहाँ पे फिट कर रखा है मारुति ने इसका CNG सिलेंडर, CNG की बैजिंग है, सेफ्टी वगैरह दे रखा है। सेफ्टी वॉल वगैरह की बात करोगे तो वो आप अंदर से देख लो। और अगर आप चाहते हो स्पेयर टायर निकालना तो ये आप देखो यहाँ पे आपको एक नट मिल जाएगा, इसको आपको लूज करना पड़ेगा तब जाके जो है आपका स्पेयर व्हील यहाँ से निकलेगा। बाकी ये वेलवेट दे रखा है, अगर आपको ये इस तरीके से आप जो है यहाँ पे इसको अटैच कर सकते हो ताकि ये कभी निकले वगैरह ना, और आपको एक तरीके से क्लीन लुक जो है अपने टैंक वगैरह का मिले। बाकी तो आप बताओ इसके बारे में क्या सोचते हो। देखो स्पेस वाइज ज़्यादा कुछ खास नहीं है, इसके ऊपर आप ज़रूर से रख सकते हो, कुछ छोटे मोटे बैग रखने हैं आपने खड़े करके तो डेफिनेटली रख सकते हो। बट एक चीज़ है कि खड़े करने के बाद डिग्गी अपनी बंद हो पाएगी कि नहीं, ये थोड़ा सा देखने वाली चीज़ ज़रूर से है। बाकी इसके बारे में आप बता सकते हो क्या सोचते हो। उसके अलावा अगर आप इस साइड आ जाओगे तो एक बार आप कंप्लीट कार देखो, ऐसी कुछ आपको कंप्लीट देखने को मिलेगी। और अब मैं आपको बताता हूँ इसके ऑफर के बारे में। अगर आप XL6 इस महीने के एंड तक परचेज करते हो तो यहाँ पे आपको जो है ऑलमोस्ट पचास हज़ार तक का जो है ऑफर देखने को मिलेगा।
और बाकी थोड़ा बहुत DISCOUNT अगर आप लेना चाहते हो तो डीलरशिप पे विजिट कर लेना, आपको एग्जैक्ट डिटेल्स जो है देखने को मिल जाएगी। और हो सकता है जितना मैंने र्यूमर सुना है कि यूपी रजिस्ट्रेशन के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन फ्री भी मिल रहा है कुछ कार्स के ऊपर, तो उस चीज़ के लिए आप जो है मारुति के डीलरशिप पे एक बार विजिट कर लेना या फिर कॉल करके पूछ लेना, आपको सारा जो कंसर्न है आपका वो दूर हो जाएगा वहाँ पे। तो अब चल लेते हैं देखो इंटीरियर की तरफ, मैंने आपको ऑफर वगैरह सारी चीज़ें बता दी। बाकी रिक्वेस्ट सेंसर के बारे में पूछोगे तो यहाँ पे आप देख लो driver side and co driver दोनों साइड मिलता है। मारुति मोस्टली अपनी सभी कार्स के अंदर दोनों साइड ही देती है, ऐसा नहीं है कि कॉस्ट कटिंग करती हो, तो ये ज़रूर है। उसके अलावा कार को करते हैं स्टार्ट। सो, गाड़ी मैंने जो है स्टार्ट कर ली है। अब एक एक करके सब चीज़ों के बारे में जो है डिटेल में बात करते हैं कि अंदर आपको क्या कुछ मिलता है। ऊपर से स्टार्ट करें, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको जो है टिकट होल्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस तरीके से आप देख सकते हो। और इधर बात करोगे सनग्लास होल्डर आपको दे रखा है, हेलोजन बेस जो है आपको दो लाइट्स मिल जाती हैं, माइक का पोर्ट है। उसके अलावा इधर बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो है मैनुअल डिमिंग आईआरवीएम का ऑप्शन मिल जाता है। मेरे हिसाब से यहाँ पे जो है ऑटो डिमिंग आना चाहिए था, क्योंकि अगर आप बात करोगे ex-showroom प्राइस की, मैंने स्टार्टिंग में जैसे बताया कि बारह लाख छप्पन हज़ार रुपये जो है आप इसके ऊपर पे कर रहे हो, और टैक्स वगैरह रजिस्ट्रेशन इंश्योरेंस वगैरह लगा के मोटा मोटा अगर आप पकड़ के चलो तो पंद्रह लाख भी टच कर सकती है ये। तो आप देखो पंद्रह लाख के ऑन रोड प्राइस अगर आप किसी गाड़ी के ऊपर पे कर रहे हो तो मेरे हिसाब से ये ज़रूर से बनता है। उसके अलावा इधर देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है वैनिटी मिरर देखने को मिल जाएगा, बट लाइट वगैरह नहीं आती है। ग्रैब हैंडल है, रियर एसी का जो है आपको यहाँ पे वेंट दे रखा है, बेसिकली यहाँ से जो है एयर टेक करती है और यहाँ से जो है हवा बाहर आ जाती है। मैं एक बार पीछे दिखा दूंगा बाकी चल के। और बात करोगे अपने डैशबोर्ड की तो डैशबोर्ड आप देख लो, सभी वेरिएंट्स के अंदर अगर आप एस एल सिक्स की बात करोगे तो ऐसा ही कुछ आपको लुक मिलता है, बट थोड़ा सा फर्क कहाँ पे आएगा अगर आप लोअर वेरिएंट वगैरह की बात करोगे। देखो CNG में तो सिर्फ एक ही वेरिएंट आता है तो आपको ये ही चूज करना पड़ेगा, बट कोई बंदा पेट्रोल ले रहा है तो उसके लिए यहाँ पे देखो थोड़ा सा अलग हो सकता है। यहाँ पे जो है अलग सी फिनिशिंग दे रखी है, नीचे सिल्वर इंसर्ट्स आपको मिल जाते हैं। सेंटर में बात करोगे तो सेवन इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिल जाएगा, जो कि सपोर्ट करता है कनेक्टिविटी के साथ एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो दोनों को सपोर्ट करता है। साथ में कोई भी एज सच फैंसी फीचर्स की बात करोगे जैसे कनेक्टेड कार वाले, तो वो चीज़ आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। बाकी अगर आप एक सेकेंड यहाँ पे देखोगे तो कोई भी आपको एवरेज वगैरह भी नहीं दिखा रहा, क्योंकि गाड़ी अभी फिलहाल चल रही है CNG वाले मोड पे, इस वजह से। बाकी मीडिया, फ़ोन कनेक्ट, ये सारे ऑप्शन है। सेटिंग्स में अगर आप देखोगे तो सेटिंग्स में डिस्प्ले है, date and time, keypad lock, यहाँ पे आपको ऑडियो की सेटिंग्स मिल जाएंगी कि अगर आपको कुछ भी चेंज करना है तो वो ऑप्शन दे रखा है, बैलेंस फेडर वगैरह है, और आपको कुछ प्रीसेट इक्वलाइजर भी मिलते हैं, वो दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखो flat rock, classic pop, jazz, hip hop, custom अगर आप करना चाहते हो तो वो सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी इस वाले वेरिएंट के अंदर मिल जाएगा, और नीचे आ जाओगे तो एक जो है ट्वेल्व का पावर आउटलेट दे रखा है, यूएसबी का पोर्ट मिलता है। यहाँ पे कुछ भी नहीं आता है, क्योंकि अगर आप टॉप एंड पे जाओगे तो यहाँ पे आपको जो है वेंटिलेट सीट्स के कंट्रोल मिलते हैं।
तो यहाँ पे ये वाला जो है डमी बटन है। बाकी आपको अगर नीचे देखोगे तो फ़ोन रखने के लिए आपको डेडिकेटेड स्पेस दे रखी है, जो कि अच्छी चीज़ है। कूल्ड आपको जो है कप होल्डर्स मिल जाते हैं, इस तरीके से आप जो है इसको कंट्रोल कर सकते हो। मैं थोड़ा जूम करके अगर आपको दिखाऊं तो ये चीज़ आप देखो यहाँ पे, ये बहुत अच्छी चीज़ है गर्मियों के टाइम पे। बाकी चाबी अगर आप रखना चाहते हो तो ऐसा कुछ भी चाबी रखने के लिए प्रॉपर स्पेस नहीं है, या फिर आप यहाँ पे रखो या फिर आपको कप होल्डर के अंदर रखनी पड़ेगी। इधर बात करोगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको उसका फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। CNG के अंदर कोई भी ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं आता है एएमटी, बट अगर आप पेट्रोल पे जाओगे तो वहाँ पे आपको एएमटी का ऑप्शन भी मिल जाएगा। उसके अलावा सीट को थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं। यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा इसका manual hand brake, chrome tape आपको दे रखी है, साथ में लेदर ऐप आपको जो है आर्मरेस्ट मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको स्लाइडिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि अच्छी चीज़ है। और स्पेस देखोगे तो स्पेस में कोई बात करने लायक है नहीं, बहुत ही घटिया स्पेस आप इसे बोल सकते हो, ना के बराबर है। मेरे को नहीं लगता पर्स भी फिट आएगा, एक बार दोबारा देख लो, बहुत काम चलाऊ वाली चीज़ है। और बात करोगे ग्लो बॉक्स की तो ग्लो बॉक्स देख लो, ग्लो बॉक्स में फिर भी ठीक स्पेस आपको जो है मिल जाता है। लाइट भी आपको यहाँ पे जो है नहीं देखने को मिलेगी, तो कूल्ड तो आता ही नहीं है। बाकी तो ये सारी चीजें हैं। और बात करोगे अपने डोर ट्रिम वगैरह की, यहाँ पे आप देखो यहाँ पे सेम आपको इंसर्ट्स मिलते हैं जैसे मैंने आपको डैशबोर्ड पे दिखाए थे। बाकी सिल्वर फिनिश है। उसके अलावा CNG का सेफ्टी इंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, क्रोम डोर लीवर आपको दे रखा है। चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, ऑटो अप ऑटो डाउन आपको ड्राइवर वाली मिलती है। बाकी की जो पावर विंडोज हैं वो आपको नॉर्मल मिलेंगी। चाइल्ड सेफ्टी का बटन है, लॉक अनलॉक करना चाहते हो उसका ऑप्शन दे रखा है। उसके अलावा अगर आपको अपने ओआरवीएम को कंट्रोल करना है उसके लिए सारे बटन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, और डायरेक्ट फोल्ड करना चाहते हो तो उसका बटन यहाँ पे मिलता है। CNG से पेट्रोल के अंदर चेंज करना चाहते हो उसका स्विच है, ट्रैक्शन कंट्रोल, हेडलाइट लेवलर, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और साथ में इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी आपको इस वाले वेरिएंट के अंदर मिलेगा। उसके अलावा ड्राइवर के लिए कुछ छोटी सी स्पेस दे रखी है। मैनुअल वेरिएंट है तो तीन पेडल्स और साथ में आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी यहाँ पे मिल जाती है। तो अगर आप अपने Zeta वेरिएंट के CNG वेरिएंट के ऊपर जा रहे हो तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। बाकी इंटीरियर में ड्राइवर साइड से अगर आप बात करोगे सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। एक चीज़ और, ट्यूटर आप यहाँ पे देख सकते हो। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको चार स्पीकर, दो ट्यूटर का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलेगा। Alpha वेरिएंट के भी अंदर सेम ही आता है, बट CNG जैसे Alpha के अंदर आती नहीं है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें मिलती है। उसके अलावा स्टीयरिंग व्हील रह गया था, तो स्टीयरिंग व्हील देखो अपने Zeta वाले वेरिएंट के अंदर यहाँ पे कोई भी लेदर ऐप का ऑप्शन नहीं दे रखा है। अपने इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स हैं, साथ में क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन भी मिल जाता है। फ्लैट बॉटम है, यहाँ पे कुछ और बटन्स मिलेंगे वॉइस कमांड एंड फोन के। उसके अलावा स्टीयरिंग व्हील की एडजस्टमेंट की बात करोगे तो यहाँ पे आपको दोनों देखने को मिलती है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक, और साथ में बहुत ही स्मूथ है, क्योंकि कई कार्स में मैंने आपको नोटिस कराया हुआ कि एक हाथ से बहुत मुश्किल पड़ जाता है, बट अगर आप सेम टाइम पे इसकी बात करोगे, ये देखो एक हाथ से ही आप इजीली जो है इसको एडजस्ट कर सकते हो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी आपको वाइपर्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हेडलाइट के कंट्रोल्स हैं, बट जो है ऑटोमेटिक हेडलाइट का ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है। बात करोगे अपनी MID की तो एनालॉग बेस्ड आपको जो है यहाँ पे सेटअप मिलने वाला है। बीच में जो है सिक्स इंच की मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले मिलेगी। टैकोमीटर की बात करोगे तो यहाँ पे एट तक की मार्किंग मिल जाएगी। CNG कितना है गाड़ी के अंदर वो देख सकते हो। उसके अलावा स्पीडोमीटर की बात करोगे तो 220 तक की मार्किंग है, और साथ में गाड़ी में पेट्रोल कितना है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। MID की बात करोगे तो यहाँ पे आपको देखो टाइम दिखा रही है, आउटसाइड टेम्परेचर, और फिलहाल CNG पे है तो उसकी वार्निंग आ रही है, एनालॉग क्लॉक वगैरह है।
टोटल गाड़ी कितना चल चुकी है वो देख सकते हो। और टॉगल करोगे तो यहाँ पे एक बटन दे रखा है, इस तरीके से आप जो है टॉगल कर सकते हो। वैसे तो मैंने कई बार आपको ये सारे फीचर्स बता रखे हैं, बट फिर भी एक बार दिखा देता हूँ। सो फ्रंट में अगर आप बात करोगे तो ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। और अब चलते हैं रियर में, रियर में देखते हैं कि क्या कुछ आपको जो है रियर में मिलेगा। तो पीछे आ जाएं, सबसे पहले तो आप डोर की ओपनिंग देखो, इतनी ज़्यादा वाइड ओपनिंग जो है देखने को मिलती है। तो अगर आप इंग्रेस एग्रेस की बात करोगे तो कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं होने वाली है, चाहे आपके पेरेंट्स वगैरह ओल्ड एज वगैरह के होंगे तो भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं होने वाली है, कंफर्ट अच्छा खासा मिलता है। बाकी सबसे पहले डोर ट्रिम के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है सॉफ्ट टच का यूज़ देखने को मिल जाता है, प्रॉपर लेदर है बट कोई भी स्टिचिंग वगैरह नहीं मिलती है। पावर विंडो का स्विच है, नीचे वन लीटर का बटल होल्डर आपको मिल जाएगा, अच्छी खासी जो है साइड में स्पेस आपको मिल जाती है। तो अगर आप डोर ट्रिम की बात करोगे तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा चाइल्ड सेफ्टी का लॉक आपको दे रखा है। और बात करोगे अपने सीट्स की, जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि सिक्स सीटर वाला वेरिएंट है, एस एल सिक्स के अंदर सिर्फ सिक्स सीटर का ऑप्शन आता है। बाकी अपने बात करोगे सीट्स की तो एक बार मैं आपको सीट जो है कंप्लीट दिखा देता हूँ। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको जो है हाइब्रिड सीट्स का ऑप्शन मिलता है, फैब्रिक और लेदर दोनों का यूज दे रखा है। बट अगर आप सेम टाइम पे टॉप एंड पे जाओगे, अगर आपको पेट्रोल वगैरह चाहिए तो वहाँ पर प्रॉपर जो है लेदर सीट्स आती हैं। बाकी आप देखो इस तरीके की आपको जो है सीट मिलेंगी। रिक्लाइन एंगल चेंज करना चाहते हो वो ऑप्शन आपको दे रखा है, मैंने कंप्लीट जो है सीट रिक्लाइन कर रखी है। तो अगर आपको कंफर्ट चाहिए तभी आप एस एल सिक्स के ऊपर जाना, क्योंकि बहुत अच्छा खासा कंफर्ट जो है आपको देखने को मिलता है। और अब चल लेते हैं अंदर, अंदर और देखते हैं अंदर आपको क्या कुछ और मिलता है। साथ में अगर आप सीट को आगे पीछे करना चाहते हो उसका भी ऑप्शन है, इतनी कंप्लीट पूरा पीछे है। और डोर को करते हैं क्लोज। डोर थर्ड के बारे में आप कमेंट सेक्शन में बता देना। और जैसे मैं इसके बारे में बता रहा था, ये आप देखो यहाँ पे आपको जो है रूफ माउंटेड एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं। इनकी एर्टिगा वगैरह हो गई, उसके अंदर भी ये जो है कॉमन सा आता है। बाकी इसके फ्लो को अगर आप कंट्रोल करना चाहते हो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तीन स्टेप दे रखे हैं, सबसे लो, उससे हाई, फिर सबसे हाई, इस तरीके से। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और सेंटर में बात करोगे तो एक जो है आपको यहाँ पे लाइट मिलती है जो कि हेलोजन बेस्ड है। इसको अगर आप एलईडी कराना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे आपको जो है दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे। और अब दिखाता हूँ मैं आपको इसका स्पेस। जैसे कि आपको पता होगा, मैंने कई बार बता रखा है मेरी हाइट जो है 5.3 के आसपास है। तो ये सीट मैंने रिक्लाइन कर रखी है और ये वाली सीट जिस पे मैं बैठा हूँ वो कंप्लीट पूरा पीछे है। स्पेस देख लो, इतना कुछ आपको स्पेस मिलता है। साथ में नीचे पॉकेट मिल जाती है। और अगर आपकी हाइट सिक्स फीट के आसपास है तो मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये चीज़ आप देखो, ये जो है ज़्यादा पीछे नहीं है, बट फिर भी देखो अगर सिक्स फीट का कोई बंदा पीछे बैठता है तो उसके घुटने जो यहाँ पे टच होने लग जाते हैं। ये पूरा पीछे कर रखी है बट ये थोड़ा सा पीछे है हल्का सा। तो ये आप देख लो, अगर आपकी सिक्स फीट के आसपास हाइट है तो आपके घुटने जो यहाँ पे टच हो जाएंगे। बाकी सेंटर में एक जो है ट्वेल्व का पावर आउटलेट मिल जाता है, नीचे फोन रखना चाहते हो उसका स्पेस है। साथ में CNG वाला वेरिएंट है तो यहाँ पे आपको फायर एक्सटिंग्विशर भी देखने को मिलेगा। बाकी जो फ्लोर है वो ऑलमोस्ट फ्लैट है और पीछे अगर आप जाना चाहते हो तो वॉक करके आप जो है पीछे यहाँ पे जा सकते हो। टूल किट वगैरह आपको यहाँ पे मिलती है। उसके अलावा एक बार मैं आपको जरा पीछे लेके चलता हूँ, पीछे और देख लेते हैं पीछे क्या कुछ मिलता है। उसके बाद जो है मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा।
सो, आप यहाँ पे देखो रियर सीट में इसको थोड़ा सा जो है रिक्लाइन कर लेते हैं। सो, ये मैंने जो है कंप्लीट पूरा रिक्लाइन कर रखी है और स्पेस आप देखो इतना कुछ आपको स्पेस मिल जाता है। तो अगर आपकी हाइट 5.5 के भी लमसम है तो डेफिनेटली आप इसके अंदर बैठ सकते हो थोड़े बहुत देर के लिए, लगभग 100-200 किलोमीटर आप आराम से जा सकते हो। बट अगर आप उससे ज़्यादा की बात करोगे तो बहुत दिक्कत जो है यहाँ पे होने वाली है। और एक चीज़ और, ये चीज़ मैंने नहीं दिखाई थी तो ये आप देख लो, जो सेकंड रो वाली सीट के बंदे हैं उनके लिए कंफर्ट के लिए मारुति ने जो है ये ध्यान दिया है कि यहाँ पे आपको जो है इंडिपेंडेंट आर्मरेस्ट देखने को मिलती है, जो कि अच्छा खासा जो है आपको कंफर्ट ऑफर करेगी। बाकी जो सीट बेल्ट हैं पीछे से इस तरीके से लगा रखी हैं, एक बोतल होल्डर मिल जाता है। यहाँ पे भी आप देख लो, बट कोई भी ऐसा चार्जिंग पोर्ट नहीं आता, ट्वेल्व का मिलता है। बट अगर आप रेगुलर ए टाइप या सी टाइप की बात करोगे तो वो चीज़ नहीं, आपको प्रॉपर एक जो है एक आता है अडेप्टर सा, वो खरीदना पड़ेगा इसके लिए, तब जाके आपका जो है फ़ोन वगैरह चार्ज होगा। बाकी सी पिलर पे ग्लास का साइज़ आप देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको इंटीरियर में देखने को मिलेंगी। तो अगर आप एस एल सिक्स के ऊपर जा रहे हो तो बाकी एक चीज़ है कि अगर आपको आगे पीछे करना है, तो थर्ड रो से सेकंड रो, सेकंड रो से थर्ड रो के पीछे जाना है, तो बहुत जो है आपको यहाँ पर दिक्कत होने वाली है। डोर को कर लेते हैं एक बार क्लोज। बाकी तो मैंने आपको देखो सारी चीज़ें बता दी, लाइट के बारे में बता दिया, और जो आपके पीछे के ग्रैब हैंडल हैं वो आपको यहाँ पे जो है फिक्स्ड मिलते हैं, बट ये वाले जो है आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं। इस तरीके से आप जो है खोल बंद कर सकते हो। बट बात करोगे कोट हुक वगैरह की तो वो चीज़ नहीं आती है। उसके अलावा जो अपनी ड्राइवर वाली सीट बेल्ट हैं उनको जो है हार्ड एडजस्टेबल के साथ देखने को मिलती है। एक बार मैं आपको थोड़ा सा करके दिखा देता हूँ। एक हाथ से थोड़ा सा दिक्कत तो होती है, बट आपको यहाँ पे दे रखी है जो कि अच्छी चीज़ है। एक सेकेंड, अब आपको दिख जाएगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मिलती है। बाकी तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, और कुछ रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछना चाहते हो तो डेफिनेटली पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से दूंगा। और अब चल लेते हैं अपने इंजन बे की तरफ। वैसे तो देखो इंजन में कोई खास ज़्यादा चीज़ें हैं नहीं, कई बार मैंने आपको बता रखा है, रिसेंट वाली वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था, बट कोई बंदा जो है प्रॉपर एस एल सिक्स देख रहा है तो उसके लिए मैं आपको स्पेशली बता देता हूँ। यहाँ पर दे रखा है आपको बोनट खोलने का ऑप्शन, और इंजन को कर देते हैं बंद। देखो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको बोनट उठा के दिखाता हूँ, फिर बात करते हैं। ये आप देखो यहाँ पे आपको जो है इंसुलेशन देखने को मिल जाती है, जो कि अच्छी चीज़ है। और जो इंजन मिलेगा वो आप देख लो, ऐसा कुछ आपको इंजन मिलता है। एक्सटर्नल बैटरी है, वॉशर फिल करना चाहते हो उसका ऑप्शन मिल जाएगा, और साथ में कूलेंट फिल करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखा है। B S six phase two वाला इंजन है, तो ये सारी चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। और जो इसका सी एन जी का मॉड्यूल है वो आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि अच्छी तरीके से प्लेस किया गया है। सी एन जी का ई सी यू यहाँ पे है, और जो मेन गाड़ी का ई सी यू है वो आपको यहाँ पे मिलता है। तो इसको तो कर देते हैं बंद। अब मैं आपको देखो इंजन के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। यहाँ पे आपको जो है के सीरीज का 1.5 लीटर का inline 4 cylinder naturally aspirated petrol engine देखने को मिलता है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है सीएनजी के अंदर 75 bhp की और 120 एनएम का टॉर्क आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और सेम टाइम पे अगर आप पेट्रोल की बात करोगे तो पेट्रोल में थोड़ी सी ज़्यादा पावर आती है 103 bhp की, और टॉर्क की बात करोगे तो 138 एनएम का यहाँ पे जो है मिलता है। तो ये सारे पावर फिगर से रिलेटेड बात हो गई। और बात करोगे सीएनजी में एवरेज की, क्योंकि बंदा सीएनजी लेता ही वही है जिसको एवरेज थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है। तो जो कंपनी क्लेम कर रही है वो 26 का एवरेज क्लेम कर रही है इसके 60 लीटर के सीएनजी टैंक से। आप केजीज में कन्वर्ट करोगे तो ऑलमोस्ट आपको 8.5 किलो तक की गैस जो है इजीली फिल करा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं।
और अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप मारुति की nexa या अरीना की गाड़ियाँ लेते हो तो यहाँ पे जो है आपको अपग्रेडेड वारंटी जो है देखने को मिलेगी। अब जो है एक लाख किलोमीटर तीन साल की आपको स्टैंडर्ड वारंटी मिलती है सभी कार्स के ऊपर। और साथ में अगर आप इसे एक्सटेंड कराना चाहते हो तो पाँच साल के लिए आप एक्सटेंड भी करा सकते हो। इससे पहले जो है आपको दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर मिलती थी, बट अब जो है मारुति ने अपनी सारी कार्स पे जो है वारंटी को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया है। तो ये कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो अब आपको एक्स्ट्रा मिलेगी, बाकी ऑफर भी मैंने आपको बताया। और आप बताओ आपको S L six C N G के अंदर कैसी लगी, बाकी इसके फीचर्स कैसे थे वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सो कर देते हैं वीडियो का एंड। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी और नए वीडियो के अंदर। जब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर सकते हो। सो वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू सो मच.